हेलो फ्रेंड्स, मैं हिरल स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे चैनल पे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक trendy blouse design share करूँगी जिसमें मैंने sweetheart neck with balloon sleeve की कटिंग और स्टिचिंग आपके साथ शेयर की हुई है। इसके लिए फ्रेंड्स, जो अस्तर का फैब्रिक है वो मैंने 80 सेंटीमीटर लिया है, क्योंकि मैं इसका स्लीव में यूज़ नहीं करूँगी इसके लिए। और जो मेन फैब्रिक है वो मैंने सवा मीटर लिया है। आप थोड़ा हैवी साइज़ के लिए बनाए तो डेढ़ मीटर जितना ले लीजिए, क्योंकि हम इसमें बलून स्लीव बनाएंगे इसके लिए। आ, सबसे पहले हम अस्तर पे कटिंग करेंगे, तो मेन फैब्रिक को हम साइड में रख देंगे। अस्तर को ओपन करके अच्छे से बिछा लीजिए। मैंने इस अस्तर को डबल फोल्ड करके बिछाया हुआ है और फोल्डिंग साइड मेरी साइड है। नीचे से मैं सीधा कर लूँगी फैब्रिक को लाइन ड्रॉ करके। लेंथ मेजर कर लीजिए, आपकी जितनी तैयार लेंथ है उसमें एक इंच प्लस कर दीजिए। मैंने लेंथ सिक्सटीन इंचज़ रखी हुई है। शोल्डर है वो मैंने फाइव पॉइंट फाइव इंचज़ यानी कि साढ़े पाँच इंचज़ रखा हुआ है। और आर्म होल मैंने पौना छः इंच रखा है, फाइव पॉइंट सेवन फाइव इंचज़। यहीं पे मैं हमारा जितना चेस्ट है उसका फोर्थ पार्ट कर लीजिए और उसमें सिलाई का वन पॉइंट फाइव इंचज़ ऐड कर दीजिए। सिलाई का आप दो इंचज़ भी ले सकते हैं। अब वहीं पे हम वेस्ट का मार्क करेंगे, तो जितनी हमारी वेस्ट है उसका फोर्थ पार्ट कर लीजिए और इसमें वन पॉइंट फाइव इंचज़ सिलाई का ऐड कर दीजिए। एक इंचज़ हम जो प्लीट्स लेते हैं उसके लिए। अब दोनों मार्क को जॉइंट कर लीजिए, सीधी लाइन ड्रॉ कर लीजिए। अब यहाँ पे मैं हल्का सा मीन्स कि एक जो आर्म होल है उसको क्रॉस दूंगी, क्योंकि हमारा फ्रंट और बैक दोनों डीप नेक है, इसके लिए जो हमारा शोल्डर गिरे ना इसके लिए वहीं पे एक इंच का मार्क करके आर्म होल की गोलाई दे दूंगी। अब मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। ये हमारा बैक पार्ट रेडी हो गया है। यहीं पे मैं अब इससे फ्रंट पार्ट रखूँगी। फ्रेंड्स, मैं इस ब्लाउज को बैक ओपन बना रही हूँ, तो फ्रंट पार्ट भी मैंने फोल्डिंग साइड ही रखा हुआ है। अब हम फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे, तो हम आधा इंचज़ जो हम बैक पार्ट बैक पार्ट से ज़्यादा लेते हैं उसके लिए। फ्रेंड्स, मेरा यहाँ पे फैब्रिक थोड़ा सा कम है, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि मेरे पास इतना ही फैब्रिक था। तो हम ऊपर से एक इंचज़ लेंगे और नीचे से दो इंचज़ लेंगे एक्स्ट्रा, जो हम प्रिंसेस कट की मार्किंग करते इसके लिए। लाइन ड्रॉ कर लीजिए और बाकी का जो है हमारा बैक पार्ट है उसके जैसा ही हम उसको ड्रॉ कर लेंगे।
अब हम ऊपर फ्रेंड्स क्या है कि दोनों साथ ही में तो जो हम आधा इंच शोल्डर डाउन करते हैं वो मार्क कर लूँगी और हल्का सा क्रॉस दे दूँगी। अब मैं यहाँ से मैं इसकी कटिंग कर लूँगी, क्योंकि दोनों पार्ट साथ में है तो साथ ही में कट हो जाए इसके लिए। अब हम जो हमारा बैक पार्ट है उसको हटा देंगे और फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। सबसे पहले जो हम आर्म होल की गोलाई है पौना इंच जितने लेते हैं वो ले लेंगे फ्रंट पार्ट में। ये मार्किंग फ्रेंड्स आप स्टिचिंग के टाइम पे भी ले सकते हैं। अब जो प्रिंसेस कट है उसके लिए मार्किंग लूँगी, साढ़े तीन इंच पे निशान लगाऊँगी और ऊपर से जितना हमारा टक्स पॉइंट है वहाँ पे मार्क कर लीजिए। मैंने 11 इंचेस टक्स पॉइंट लिया है। वहीं पे मैं पौना चार इंच मार्क करूँगी और लाइन ड्रॉ कर लूँगी। और वहीं पे जो हम प्रिंसेस कट का शेप देते हैं वो ड्रॉ कर लूँगी। पहले आप हल्के हाथों से ड्रॉ कर लीजिए, उसके बाद डार्क कीजिए। और टक्स पॉइंट के लिए फ्रेंड्स मैं पहले वन पॉइंट फाइव इंचज़ यानी कि डेढ़ इंच जितना लूँगी। और ऊपर दो इंचज़ विथ वाइज लेंथ में मैंने दो इंचज़ लिया है। और प्रिंसेस कट का शेप ड्रॉ कर लीजिए, हल्का सा कर्व दीजिए। नीचे जो हमने आधा इंचज़ एक्स्ट्रा लिया था उसको भी क्रॉस में कट कर लेंगे। अब मार्क हम इसको कटिंग कर लेंगे। जो प्रिंसेस कट का कट है वो भी आप हल्के हाथों से उसको कट कर लीजिए। फ्रेंड्स ये हमारा फ्रंट पार्ट रेडी है। अब मैं इसमें बैक पार्ट में जो गले के लिए मार्किंग है वो बताऊंगी। तो मैंने विथ वाइज से वो 2.5 इंचज़ लिया है और लेंथ में मैंने नेक साढ़े दस इंच पे किया है, 10.5 इंचज़ पे। और नेक में वी नॉक ड्रॉ करूँगी फ्रेंड्स, जो आपके साथ मैंने पहले भी शेयर किया हुआ है। हल्का सा वी मीन्स के गोलाई में भी ड्रॉ करूँगी और बैक ओपन बनाऊंगी। इसके लिए इसको बैक पार्ट को कट कर लूँगी। फ्रंट पार्ट का नेक फ्रेंड्स अभी मैं ड्रॉ नहीं करूँगी, जो वो आपको कैनवास में बाद में बताऊंगी। अब जो हमारा मेन फैब्रिक है उसको आप इसकी कटिंग कर लीजिए और जो बाकी का फैब्रिक है उसमें से मैं आपको स्लीव बताऊंगी। स्लीव के स्लीव के लिए फैब्रिक थोड़ा सा कम था तो मैंने यहाँ पे जॉइंट लगाया है, लेकिन जॉइंट इतना दिखेगा नहीं हमारे बैलून स्लीव में।
लेंथ है फ्रेंड्स वो मेरी साढ़े नौ इंची से, आप अपने अकॉर्डिंग लेंथ चेंज कर सकते हैं। पहले मैं ये फोर फोर इंचज़ का मार्क कर रही हूँ, वहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लूँगी। ये फोर इंचज़ लिया है फ्रेंड्स, वो मैंने पफ के लिए लिया है। और हमारा जितना आर्म होल है वो मार्क कर लीजिए साढ़े नौ इंचज़ पे। और अब मैं फ्रेंड्स ये एक इंच पे जो मार्क कर रही हूँ वहाँ पे आप एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए एक इंच। अब उसके नीचे से ही मैं जो हमारी नॉर्मल स्लीव होती है वो मार्क करूँगी, तीन इंच डाउन लूँगी और हल्का सा मीन्स कि जो हमारी स्लीव है उसका आप शेप ड्रॉ कर लीजिए। ये ऊपर फ्रेंड्स जो मैंने एक इंच लिया है वो है आ, जो हम बलून स्लीव बनाएंगे उसमें हल्का सा मीन्स के अच्छे से पफ आए उसका, इसके लिए अब दोनों जो फोर इंचेस लिया उसको भी स्लीव से अटैच कर दीजिए स्लीव का शेप देते हुए, तो ये अच्छे से हमारे स्लीव मार्क होगी। इसके लिए नीचे भी जितनी हमारे स्लीव ओपन है वो मार्क कर लीजिए और उसमें वन पॉइंट फाइव इंच सिलाई का एक्स्ट्रा ले लीजिए और वो दोनों मार्क को आप जॉइंट कर लीजिए। अब मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। फ्रेंड्स ये ऊपर जैसे मैंने ये एक इंच एक्स्ट्रा लिया था हल्का सा इसके क्रॉस में लेने के लिए, वैसे ही आप नीचे भी ले सकते हैं ताकि पफ अच्छे से आए इसके लिए। लेकिन मेरे पास फैब्रिक थोड़ा कम था तो मैंने नीचे नहीं लिया है, लेकिन सिर्फ ऊपर ही लिया है। अब नीचे ये बेल्ट मैंने कट किया है, लेंथ में जितना है रखा है, लेंथ में मैंने फाइव इंचज़ का रखा है। और विथ वाइज फ्रेंड्स ये हमारे स्लीव जितना ही रखा रखना है, जो एक्स्ट्रा है उस उतना नहीं रख लेना है, एक्स्ट्रा है वो हमारे पफ के लिए, इसके लिए। अब मैं इसको फोल्ड करूंगी, इसके लिए मैंने फाइव इंचेस लिया हुआ है, तो ये हमारा दो इंचेस का रेडी बेल्ट बनेगा। तो फोर फोर इंचेस का और वन इंचेस मैंने इंचेस है वो मैंने सिलाई के लिए लिया हुआ है। अब आपको कैनवास में इसकी कटिंग बताऊंगी फ्रंट का फ्रंट का नेक के लिए। लेंथ में मैंने सेवन इंचेस लिया है और विथ वाइज इसको फोर इंचेस लिया है। नेक ड्रॉ करूंगी वो तीन इंच पे लिया है। फ्रेंड्स बैक पार्ट का जो नेक था फ्रेंड्स वो मैंने 2.5 इंचेस लिया था, लेकिन फ्रंट पार्ट का मैं कैनवास पे ड्रॉ कर रही हूँ तो मैंने आधा इंच एक्स्ट्रा ही पहले से ले लिया है, क्योंकि हम जितना कैनवास पे नेक कट करेंगे उतना ही हमारा रेडी आएगा, हमें सिलाई के लिए उसमें एक्स्ट्रा लेने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने इसमें से तीन इंचेस ही मार्क किया है और लेंथ में मैंने इसको सिक्स इंचेस रखा है। अब तीन इंच पे मैंने मार्क किया और हल्का सा मैं यहाँ पे Sweetheart neck draw करूँगी। तो आप पहले हल्के हाथ से लाइन ड्रॉ कर लीजिए, उसके ऊपर हल्का सा कर्व देते हुए इसको नेक को ड्रॉ कर दीजिए, जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही। सिक्स इंचेस का मैंने नेक लिया है तो ऊपर मैंने तीन इंचेस की सीधी लाइन ड्रॉ की है, उसके बाद ये तीन इंचेस का कर्व दिया है। वैसे ही मैंने यहाँ वन वन इंचेस का लेते हुए एक्स्ट्रा ये वन इंचेस का दूसरा नेक ड्रॉ कर लिया है। अब मैं इसके जो साइड में नेक है उसको फैब्रिक कैनवास को कट कर लूँगी।
तो ये हमारा नेक रेडी है। अब मैं इसको फैब्रिक पे रख के प्रेस की मदद से इसको चिपका दूँगी। और ये आधा इंच जो मैंने फोल्ड किया हुआ है वो प्रेस की मदद से कर लिया है। आप चाहें तो सिलाई भी कर सकते हैं। अब मैं इसको फ्रंट पार्ट में अटैच करूँगी। तो सेंटर मार्क कर लीजिए दोनों को और सेंटर में रखते हुए पहले सीधी एक सिलाई लगा दीजिए ताकि फैब्रिक खस खिसके ना इसके लिए। बाकी नेक ड्रॉ कर लीजिए। और नेक ड्रॉ सिलाई देने के बाद जो हमारे तीनों कोनों आप उसको अच्छे से कट कर लगाइए ताकि जब आप इसको पलटेंगे तो ये कोने एकदम अच्छे से निखर के आएँगे। देख सकते हैं आप फ्रेंड्स कितने अच्छे से हमारा नेक बैठ के आया है, रेडी हुआ है। अब उसके बाद हमारा जितना बाकी के जो पार्ट है वो अटैच करूँगी। अंदर की साइड दोनों फैब्रिक को सीधा रखिए। उसके बाद हम इसके सिलाई कर लेंगे। वैसे ही मैं दूसरा पार्ट भी इसमें जॉइंट कर लूँगी। पार्ट जॉइंट करने के बाद हमें नीचे कमर पट्टी के लिए ये पट्टी कट की उससे मैं इसकी फिनिशिंग कर लूँगी। ये हमारा फ्रंट पार्ट रेडी है। अब मैं इसके बैक पार्ट रेडी करूँगी। बैक पार्ट में सबसे पहले फ्रेंड्स हम जो प्लेट्स लेते वो लेंगे। आधा इंच की प्लेट्स लेंगे और लेंथ में मैंने ये फोर इंचेस रखा है क्योंकि ये डीप नेक है इसके लिए। प्लीट्स लेने के बाद फ्रेंड्स जो हमारे हाई हुक पट्टी है वो मैं रेडी करूँगी। और उसके बाद फ्रेंड्स साथ ही में मैं जो हमारे गले के लिए पट्टी है वो भी कट कर ली है तो उसको भी मैं साथ ही में रेडी कर लूँगी गले के लिए। और वैसे ही जिससे मैंने गले के लिए पट्टी कट की है, मैं नीचे कमर पट्टी भी साथ ही में रेडी कर लूँगी। तो आपको रेडी करके दिखाती हूँ। ये तीनों पार्ट हमारे रेडी हो गए हैं तो हम अब उसका शोल्डर ज्वाइंट करेंगे फ्रंट और बैक पार्ट के। शोल्डर जॉइंट हो गया फ्रेंड्स। अब हम स्लीव हमारी रेडी करेंगे। स्लीव के लिए फ्रेंड्स जो हमने ये फोर इंचेस एक्स्ट्रा लिया था, पहले आप सेंटर में एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए। उसके बाद सेंटर मार्क से फोर फोर इंचेस दोनों साइड मार्क कर लीजिए और वहीं से आप प्लेट्स लेना स्टार्ट कर दीजिए। प्लेट प्लेट्स आप एक ही डायरेक्शन में लीजिए, ऊपर और नीचे। और प्लेट्स लेते टाइम फ्रेंड्स आप स्लीव को एक बार मार्क कर लीजिए। अगर आपकी थोड़ी कम ज़्यादा हो रही हो तो आप एक्स्ट्रा ले सकते हैं और ज़्यादा हो तो आप निकाल भी सकते हैं। वैसे फ्रेंड्स मैंने दोनों स्लीव रेडी कर ली है।
अब मैं जो नीचे बेल्ट मैंने कट किया था उसको मैं इसमें अटैच करूँगी। तो अटैच करते टाइम स्लीव आप उल्टी रखिए और जो हमारा बेल्ट है उसको भी हम उल्टा ही रखेंगे। ऊपर एक सिलाई लगा दूँगी। सिलाई लगाने के बाद हम बेल्ट को क्या करेंगे, पलटेंगे, स्लीव को सीधी साइड लाएंगे और हल्का सा नीचे फोल्ड करते हुए ऊपर एक सिलाई लगा देंगे। और फ्रेंड्स, सिलाई लगाते टाइम आपको खींचना बिल्कुल भी नहीं है। ये हमारा एकदम परफेक्ट फ्रंट और बैक साइड हमारी स्लीव रेडी होगी फिनिशिंग के साथ। फ्रेंड्स, अब जो हमने ब्लाउज़ रेडी किया था उसमें स्लीव अटैच करूँगी। स्लीव अटैच करने के बाद फ्रेंड्स हम नॉर्मल जैसे ब्लाउज़ में साइड फिटिंग करते हैं वैसे ही आ, साइड फिटिंग करके ब्लाउज़ में रेडी कर लूँगी। सो फ्रेंड्स, हमारा ये ब्लाउज़ रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर हमारा नेक डिज़ाइन लग रहा है और स्लीव भी इतनी ही सुंदर लग रही है। पहनने के बाद इसका लुक और भी ज़्यादा अच्छा आता है। सो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और जो बाजू में बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस कर देना ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आएगा उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहेंगी। चलती हूँ फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।